मैं भीम मौर्य, आज मैं आप सबों को ceiling fan का कनेक्शन और ceiling fan में जो कामन कॉमन वायर निकलते हैं उसको कैसे पहचानें, इसके बारे में आज मैं बताऊंगा। Ceiling fan में दो बाइंडिंग होती है, एक ऊपर वाली बाइंडिंग इसको बोलते हैं स्टार्टिंग बाइंडिंग, और जो नीचे वाली होती है उसको रनिंग बाइंडिंग बोलते हैं। ठीक है, इसमें स्टार्टिंग में दो सिरा निकलते हैं जो आपको दिखाई दे रहे हैं, एक ये हो गया, एक ये हो गया, और रनिंग में दो सिरा निकलते हैं। ठीक है, ceiling fan में दो बाइंडिंग होती है, पहला ये run run binding running binding हो गया, और दूसरा होता है स्टार्टिंग बाइंडिंग। जैसे मैंने बताया था कि इसमें दो कॉइल होते हैं, एक पहला रनिंग होता है, दूसरा स्टार्टिंग। ठीक है, इस फिगर पर देखिए ध्यान से, पहला रनिंग हो गया, दूसरा स्टार्टिंग हो गया। ठीक है, अब इसमें कॉमन वायर कैसे बनते हैं, इसमें हम क्या करते हैं, एक रनिंग का वायर और एक स्टार्टिंग का वायर जोड़ के कॉमन वायर निकालते हैं। ठीक है, और दो जो बचते हैं उसमें हम क्या करते हैं, कैपेसिटर को जोड़ देते हैं। इस तरह से ceiling fan में तीन वायर बाहर निकलते हैं। ठीक है, किसी किसी ceiling fan में चार वायर निकलते हैं, जो इसमें कॉमन हम बाद में करते हैं, लेकिन क्या करते हैं कि हम किसी में पहले ही कॉमन वायर निकाल देते हैं, पहले ही इसमें रनिंग स्टार्टिंग को जोड़ के कॉमन वायर निकाल देते हैं। जैसे यहाँ पर तीन वायर निकला है और इसमें हम पता करेंगे, कैसे पता करेंगे कॉमन वायर कौन सा है, कि रेड वाला है, कि ये रेड वाला है, कि ये पीले वाला है। ठीक है, इसके बारे में बताऊंगा। ठीक है, अब हम किसी एक को कॉमन लेंगे और रेजिस्टेंस चेक करेंगे। पहला विधि हम मल्टीमीटर से चेक करके पता कर सकते हैं कि कॉमन वायर कौन सा है। ठीक है, पहले हम क्या करें, किसी एक को कॉमन मानेंगे, हमको मालूम नहीं है कि कौन सा कॉमन है। ठीक है, पहले इसको कॉमन मान लेंगे, इसको यहाँ इस पर चेक करेंगे। ठीक है, और रेजिस्टेंस देखेंगे। ठीक है, कितना बता रहा है इसमें, 508 बता रहा है। ठीक है, फिर हम क्या करेंगे, इसके साथ चेक करेंगे, इसमें कितना बता रहा है, 227। ठीक है, अब ठीक है, देखिए जब मैंने इन दोनों के बीच मेरा रेजिस्टेंस चेक किया था तो कितना आ रहा था, 508 आ रहा था। इन दोनों के बीच किया था कितना आ रहा था, पाँच दो सौ कुछ, दो सौ कुछ आ रहा था समथिंग। ठीक है, जब इन दोनों के साथ मैंने रेजिस्टेंस किया तो ज़्यादा आ रहा था रेजिस्टेंस, जिसके साथ ज़्यादा रेजिस्टेंस आएगा वो हमारा कॉमन वायर नहीं होंगे। ठीक है, जिसके साथ ज़्यादा रेजिस्टेंस आएगा वो हमारा कॉमन वायर नहीं होंगे। इसके साथ हम क्या जोड़ेंगे, कैपेसिटर को जोड़ेंगे।
कैपेसिटर कैपेसिटर वायर को कनेक्ट कर देंगे। अब ज़्यादा रेजिस्टेंस क्यों आ रहा है? क्योंकि जब हम, जब इस टर्मिनल के इस टर्मिनल के साथ जोड़ेंगे तो इसमें क्या है कि ये दोनों, ये रनिंग का रेजिस्टेंस ऐसे जुड़ के और स्टार्टिंग का रेजिस्टेंस ऐसे जुड़ जा रहा है, ठीक है, जिसके कारण रेजिस्टेंस ज़्यादा आ रहा है, ठीक है। और कॉमन वायर के साथ रेजिस्टेंस कम क्यों आ रहा है? क्योंकि किसी एक ही कॉइल का, किसी एक ही कॉइल का, क्योंकि ये दोनों रेजिस्टेंस पैरेलल में हो जा रहे हैं, तो इसमें किसी एक ही कॉइल का रेजिस्टेंस चेक करेंगे, ठीक है, चाहे रनिंग का या स्टार्टिंग का, तो इसलिए इसमें रेजिस्टेंस कम आ रहा है, ठीक है। ठीक है, अब पता करेंगे किसके साथ ज़्यादा रेजिस्टेंस आ रहा है, ठीक, ठीक है, अब इसके साथ देख लेते हैं, ठीक है। तो जिस दोनों वायर के साथ रेजिस्टेंस ज़्यादा आएगा वो हमारा कॉमन वायर नहीं होगा, और जिसके साथ रेजिस्टेंस कम आएगा वो हमारा कॉमन वायर होगा, ठीक है। तो ये पीले वाला कॉमन वायर हो गया, और दोनों रेड कैपेसिटर के लिए कनेक्शन करने के लिए वायर होंगे। अब हम दूसरा तरीका अपनाएँगे कॉमन वायर चेक करने का, ठीक है। सबसे पहले हम टेस्ट लैम्प से देखेंगे, ठीक है। सबसे जिसका रेजिस्टेंस अधिक होता है वो क्या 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 मतलब बहुत कम जलेगा, ठीक है। मैंने बताया था जिस जिस दिन दोनों वायर का, जिस दोनों वायर का रेजिस्टेंस कम होगा, ज़्यादा होगा, वो हमारा कॉमन वायर नहीं होगा, ठीक है। ज़्यादा रेजिस्टेंस होगा तो भली बात वो कम जलेगा। तो पहले हम क्या करेंगे, चेक करते हैं, ठीक है। बहुत डिम जल रहा है, ठीक है। तो जिस जो डिम जलेगा वो हमारा कॉमन वायर नहीं होगा, वो हमारा कौन सा होगा, कैपेसिटर का वायर, ठीक है। ये दोनों कैपेसिटर वायर होगा। और जिसके साथ तेज जलेगा, इसके साथ तेज जल रहा है और इसके साथ तेज जल रहा है, ये कौन सा वायर होगा, कॉमन वायर होगा, ठीक है। और एक तीसरा मेथड, ठीक है। अब हम कनेक्शन करके देखते हैं, ठीक है। ये चल रहा है, ठीक है। अब इसके साथ सप्लाई देंगे, हम, हम इसको कॉमन मान रहे हैं, ठीक है। हमको कंफर्म नहीं, पहले हम इसको कॉमन मानेंगे, क्या ये सही है कॉमन वायर, ठीक है। ये घूम रहा है, ठीक है। अब इसके साथ जोड़ेंगे, ठीक है, ये नहीं चल रहा है, ठीक है, मतलब ये कॉमन वायर नहीं है। अब कॉमन वायर आता तो सप्लाई चेंज करने के बाद एक बार उल्टा चलता, एक बार सीधा चलता है, ठीक है। अब इसको हम बदलेंगे, अब हम पीले वालों को कॉमन वायर मान रहे हैं, ठीक है। अगर मोटर दोनों दिशा में चलेगा तो ये कंफर्म हो जाएगा पीले वाला कॉमन वायर है, अगर नहीं चलेगा तो ये भी कॉमन वायर नहीं होगा, ठीक है। इसमें क्या करें, फेज देंगे, एक में न्यूट्रल देंगे, ठीक है। ये चल रहा है, अब इसमें हम सप्लाई देंगे, उल्टा चल रहा है, ठीक है। तो ये इससे कंफर्म हो जाएगा कि ये वाला कॉमन वायर है, ठीक है। अब हम कैसे पहचानेंगे कि कौन सा वायर रनिंग है और कौन सा स्टार्टिंग है, ठीक है। अब हम पहचानेंगे कि कौन सा वायर रनिंग है, कौन सा स्टार्टिंग है। ये तो कंफर्म हो गया कि ये कॉमन वायर है, ठीक है। अब इनमें हमको पता करना है कि ये स्टार्टिंग है कि रनिंग है, ठीक है। तो अब जिसका रेजिस्टेंस ज़्यादा होगा वो होगा हमारा स्टार्टिंग वायर, और जिसका कम रेजिस्टेंस होगा वो होगा हमारा रनिंग वायर, ठीक है। तो हम चेक करते हैं, इसका कितना है, 230 के लगभग है, ठीक है। अब इसके साथ जोड़ेंगे, इसका कितना है, दो सौ पचासी, ठीक है। तो जो ज़्यादा होगा वो कौ-, कौन सा होगा, स्टार्टिंग। तो ये वायर स्टार्टिंग हो गया, ठीक है। ये वाला वायर स्टार्टिंग हो गया, ठीक है। ये वाला वायर रनिंग हो गया, ठीक है। क्योंकि हम जब भी बाइंडिंग करते हैं तो स्टार्टिंग में ज़्यादा टने डालते हैं और रनिंग में कम डालते हैं स्टार्टिंग के अपेक्षा, ठीक है। इसलिए रनिंग का ज़्यादा आना चाहिए जो आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है। इस तरह से हमारा कॉमन वायर तथा ceiling fan का कनेक्शन समाप्त होता है। थैंक्स।